आज हम गार्नियर हेर कलर का टेस्ट करने वाले हैं जो के पाकिस्तान का एक फेमस प्रैंड बाना जाता है तो आज मैं बात करने वाली हूँ गार्निया हेर कलर नैचरल क्रीमी नर्शिंग हेर कलर की इसका शेर्ट 7.3 नैचरल गोल्डन ब्लॉंड है इसके दो में इंग्रीडियन्स ओलिव ओईल एंड अवकॉर्डो हैं जो बालों के लिए काफी अच्छे हैं और इसमें हमारे जो बाल हैं वो डामिज नहीं होंगे ब अगर आपको एक्जेक्ट कलर यही चाहिए तो आप इसको काट डाउन करवा कर अप्लाइ कर सकते हैं लेकिन काट डाउन की वज़ा से आपको पता है कि बाल बहुत जादा डैमिज हो जाते हैं इसलिए यह डिरेक्ट अप्लाइ ही करूंगी मैं थाके नैचरल सा हलका सा शे यह इसमें से तीन-चार चीजें निकल नहीं है फूर्स्ट में आप देख सकते हैं कि इसमें क्रीम है और दूसरा जो है वर डिवैलपर क्रीम है एक हैर कलर कृम है और दूसरा डिवैलपर क्रीम है 60 ml इसमें developer cream है और 40 ml इसमें hair color cream है इन दोनों को हमने mix करके apply करना है next में आप देख सकते हैं कि ये mini सा pack है garnier का ही, garnier का ये conditioner का pack है इस से आपने last में अपने बालों को wash करना है याद है कि आपने hair color को बालों से उतारना है जब तब आपने shampoo यूज नहीं करना just conditioner से ही बाल wash करने है ये इसकी booklet है जिसमें product की तमाम detail लिखी हुई है ये बहुत helpful रहता है specially जो first time करते हैं hair color उनके लिए बहुत अच्छा है इसमें product की जो product की है वो सारी detail भी mention है आप इसको लगाने से पहले एक दफार जरूर पढ़ने इस box में से gloves का pack भी निकला है जिसमें I think two gloves होंगे तो मैं सबसे पहले gloves पहन लेती हूँ आपको कुछ accessories चाहिए जो easily घर पर available होती है कुछ hair catches चाहिए आपको brush और एंड बाउल चाहिए जो के मेरे पास garnier का ही है गानियर के अकसर box में से बाउल और brush निकलाता है एक wavelength चाहिए जो के हम अपने कानों पे और forehead पे लगाएंगे ताके hair color जो है वो ना लग सके skin पर एक towel लेंगे और साथ में hair cap लेंगे जैसा कि आप देख रहे हैं कि यह natural black color है बालों का हम इस पर apply करने वाले हैं अब मैं mixture ready करती हूँ झाल झाल अब मैं हेर कैचर की मदद से बालों के सेक्शन्स बना लूँगी हेर कलर लग चुका है अब हम इसको कैप की मदद से कवर कर देंगे झाल झाल आप देख सकते हैं बहुत लाइट सा शेड आया है बालों में लेकिन ये शेड तेज लाइट या सान लाइट में ही शो होगा लेकिन बाल जो है वो बहुत सौफ्ट और सिल्की हो गए है बहुत एवरिज सा डिजल्ट आया है बट अच्छा है डाक ब्लैक से हलका सा शेड आ आप अपने बालों के अपने बालों के कलर के अकॉर्डिंग कलर स्लेक्ट कर सकते हैं तो कैसी लगी आपको यह वीडियो कमेंट सेक्शन में मुझे ज़रूर बताएं और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन को प्रेस करना मत भूलें थैंक्स पर वाचिंग अवीडियो गुट बग्टाइ